नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आप सभी ने सब्जी तो कई तरह की खाई है, आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गवार फली की सूखी सब्जी। ये रोटी, पराठे, खिचड़ी सभी के साथ बढ़िया लगती है। उसके लिए गवार फली को मैंने अच्छे से वॉश करके काट लिया था छोटे छोटे टुकड़ों में। इसे कुकर में डाल देंगे। दो गिलास पानी डालकर कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक गई है। तो दूसरी साइड मैंने कढ़ाई में डाल दिया है आधी चम्मच तेल। तेल भी ज़्यादा नहीं जाता है। अब एक चौथाई चम्मच जीरा, एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटी हरी मिर्ची, एक चौथाई चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट। अगर आपको नहीं डालनी है तो कोई बात नहीं, बस प्याज और हरी मिर्ची को भून ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़्यादा लाल नहीं करना है प्याज को, बस थोड़ा सा भून लेना है। उसके बाद ये पकी हुई गवार फली मैंने एक कप जितनी इसके अंदर डाली है और अच्छे से इसे भूनेंगे एक मिनट तक। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच बेसन और इसे धीमी आंच पर भूनना है एक मिनट तक। उसके बाद मसालों में स्वाद अनुसार नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मसालों को भून लेना है एक से आधी मिनट तक। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिए थे दो उबले हुए आलू, जिसे छील कर इस तरह से ग्रेट करके डाल दिया। आप चाहे तो हाथों से मसल कर भी डाल सकते हैं। और थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे और इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ आपको इसे मिक्स ही करना है क्योंकि गवार फली भी पकी हुई है और आलू भी पके हुए हैं। अच्छे से मिला लिया और ये गवार फली आलू की सूखी सब्जी बनकर तैयार है। बहुत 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 ही टेस्टी लगती है। ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.